नीमच की कृषि उपज मंडी में एकत्रित होंगे तीन राज्यों के अफीम काश्तकार। सीपीएस पद्धति को खत्म करने को लेकर बनेगी रणनीति, दिल्ली कूच पर भी होगी चर्चा। नमस्कार, देखिए आज की विशेष खबर। नीमच भारतीय अफीम किसान संघर्ष समिति राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के सभी किसान भाइयों को आह्वान किया जाता है कि आने वाली 4 दिसंबर 2022 को नीमच कृषि मंडी प्रांगण में हर गांव से हर जागरूक किसानों को आना चाहिए, जिनको सीपीएस पद्धति के अफीम पट्टे या लाइसेंस मिले हैं। उन लोगों को अपनी समस्याएं बयां करना है और आगे की रणनीति तैयार करना है ताकि किसान इस अंग्रेजी हुकूमत से छुटकारा पा सके, कंपनी एक्ट से छुटकारा पा सके, क्योंकि अंग्रेजों ने भी कंपनी राज लाकर देश पर राज किया था और यह फिर कंपनी राज ला रहे हैं और इसमें किसानों की दुर्दशा होने वाली है। कृषि उपज मंडी में दिल्ली कूच करने की और वहां हमारी सरकार को, प्रधानमंत्री को जो किसान हित में फैसले लेने वाले तीन कृषि कानून वो रद्द कर दिए, यह तो कुछ भी नहीं है। सीपीएस पद्धति को भी हमारे प्रधानमंत्री किसान हित में जरूर वापस करवाएंगे, क्योंकि हमारे प्रधानमंत्री से हम किसान भाइयों को मिलने ही नहीं दिया जा रहा। इसमें हम हमारे सारे जनप्रतिनिधियों से भी सहयोग मांगते हैं कि हमें हमारे प्रधानमंत्री से पाँच मिनट ही कम से कम मिलने का मौका दिया जाए, हम किसानों को हम हमारी पीड़ा बयां कर सके। ऐसे यशस्वी प्रधानमंत्री हम किसानों की बात को जरूर सुनेंगे और हम किसानों के हित में सीपीएस पद्धति को जरूर वापस करेंगे और किसानों के हित में अच्छे फैसले करेंगे। इसके आगे सारे किसान, अफीम उत्पादक किसान मिलकर इस रणनीति को आगे बढ़ाएंगे। इसीलिए आपको अधिक से अधिक संख्या में हर गांव से कम से कम जितने भी सीपीएस पद्धति के पट्टे वाले किसानों को अनिवार्यता आना है। यह अपील रामचंद्र डांगी, भगौर तहसील सीतामऊ, जिला मंदसौर, मध्य प्रदेश द्वारा की गई है। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ MP7 news.